Welcome to IIB's Magic Mantra. आज हम देखने वाले हैं mole concept topic exam oriented दो सब्जेक्ट। अब उस सब्जेक्ट में जो कंटेंट्स हैं दैट इज एक है एम्पिरिकल फार्मूला और दूसरा है लिमिटिंग रिएजेंट। तो चलो लेट्स बिगिन कंटेंट शॉर्ट। बात करते हैं एम्पिरिकल फार्मूला की। अब अगर मैं एम्पिरिकल फार्मूला के बारे में अगर बात करूं तो एम्पिरिकल फार्मूला में सब में इंपॉर्टेंट चीज है कि यहां पे देखो, अब अगर मैं एक चीज यहां पे लिखूं जैसे कि ग्लूकोज मॉलिक्यूल, आप सबको पता है ग्लूकोज मॉलिक्यूल क्या होता है। ग्लूकोज मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर फार्मूला अगर मैं बोलूं that is glucose molecular molecular formula. Glucose का कौन सा फार्मूला? मॉलिक्यूलर फार्मूला। तो ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर फार्मूला है that is C six H twelve O six. ये ग्लूकोज का क्या है? मॉलिक्यूलर फार्मूला है। अब एम्पिरिकल फार्मूला की अगर मैं बात करूं तो पहले आपको मैं मॉलिक्यूलर फार्मूला और एम्पिरिकल फार्मूला इन दोनों को यहां पे लिख रहा हूं, फिर इसके बाद इसकी डेफिनेशन के बारे में भी बात करेंगे। तो देखो मॉलिक्यूलर फार्मूला जो कि बच्चों को इजीली पता होता है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है ग्लूकोज का वो C six H twelve O six होता है। और ग्लूकोज के एम्पिरिकल फार्मूला की अगर मैं बात करूं, ग्लूकोज का कौन सा एम्पिरिकल फार्मूला, अगर मैं इसकी बात करूं तो ग्लूकोज की एम्पिरिकल फार्मूला होता है that is C H two O. अब यहां पे एक चीज ध्यान से देखो, ये है मॉलिक्यूलर फार्मूला ऑफ ग्लूकोज और ये है empirical formula of glucose. Clear? तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है? मॉलिक्यूलर फार्मूला जो है वो आपको एक्चुअल नंबर ऑफ एटम्स की इंफॉर्मेशन देता है। कौन? Molecular formula actual number of atoms की इंफॉर्मेशन देता है कि उसके अंदर कौन से एटम प्रेजेंट हैं और कितने प्रेजेंट हैं, इसकी जो इंफॉर्मेशन देता है वो कौन देता है? मॉलिक्यूलर फार्मूला। अब अगर इसकी अगर मैं बात करूं इंपेरिकल फार्मूला की, तो इंपेरिकल फार्मूला जो है आपको इंफॉर्मेशन देता है ratio of atoms present in a molecule. किसकी? Ratio of atoms present in a molecule की इंफॉर्मेशन देता है इंपेरिकल फार्मूला। क्लियर? ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हमें ये फाइंड आउट करना आना चाहिए, इंपेरिकल फार्मूला हो या फिर मॉलिक्यूलर फार्मूला हो, क्वेश्चन से हम देखेंगे कि उसको कैसे फाइंड आउट करते हैं। तो देखो यहाँ पे ये चीजें आपको पता होती है, ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर फार्मूला सभी को पता होता है, इसलिए यहाँ पे लिखा है, और ये इसका क्या है? इंपेरिकल फार्मूला। दोनों को डिफाइन भी मैंने कर दिया है अच्छे तरीके से। तो आप देखो यहाँ पे एक चीज सब में इंपॉर्टेंट चीज क्या, अगर इस इंपेरिकल फार्मूला को मुझे अगर दैट इज मॉलिक्यूलर फार्मूला में कन्वर्ट करना है, इस एम्पेरिकल फार्मूला को किसमें कन्वर्ट करना है? मॉलिक्यूलर फार्मूला में अगर कन्वर्ट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा? क्लियर? इसको एक नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा जो कि है 6। अगर मैं इसको 6 से मल्टीप्लाई कर दूं, इस एम्पेरिकल फार्मूला को 6 से अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं तो मुझे वापस से क्या मिल जाएगा? That is the molecular formula. Clear? तो अब ये कैसे फाइंड आउट करते हैं इस नंबर को? यहाँ पे हमें मॉलिक्यूलर फार्मूला भी पता है और हमें यहाँ पर एम्पेरिकल फार्मूला भी पता है, इसलिए हम इजीली इस नंबर को बता सक रहे हैं। इसलिए हम इस इजीली इस नंबर को हम क्या कर रहे हैं, बता पा रहे हैं इस यहाँ पे। लेकिन क्वेश्चन में आपको ये दोनों गिवन नहीं होंगे तो आपको ये नंबर भी फाइंड आउट करना आना चाहिए। तो बेटा वो कैसे फाइंड आउट करेंगे? तो यहाँ पे देखो हम क्या करेंगे, दैट इज पहले इस मॉलिक्यूलर फार्मूला का, इस मॉलिक्यूलर फार्मूला का हम लिखेंगे molecular formula mass, molecular formula mass, इसको शॉर्ट में एम एफ एम लिख देता हूं मैं, मॉलिक्यूलर फार्मूला मास, और इसको हम बोलेंगे मॉलिक्यूलर मास, मॉलिक्यूलर मास, और क्वेश्चन में मोलार मास भी दिया जा सकता है। तीनों में से कोई भी चीज आपको दी जा सकती है। एक तो मॉलिक्यूलर फार्मूला मास दिया जा सकता है, या मॉलिक्यूलर मास दिया जा सकता है, या मोलार मास दिया जा सकता है। कोई भी चीज आपको, एक कोई भी वर्ड आपको दिया जा सकता है। तो इसका अगर मॉलिक्यूलर फार्मूला मास की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे कार्बन का एटॉमिक नंबर है 12 मल्टीप्लाइड बाय 6 करेंगे, इसका एटॉमिक नंबर है 1 मल्टीप्लाइड बाय 12 करेंगे, इसका एटॉमिक मास है दैट इज 16 मल्टीप्लाइड बाय 6 करेंगे, यानी कि यहाँ पे सारे जो एटम्स हैं इन एटॉमिक मासेस के एडिशन करेंगे, इनके एटॉमिक मासेस के क्या करेंगे एडिशन, तो ये आएगा 180। ये कितना आएगा 180। अब ये जो है ये कौन सा है बेटा, ये एम्पेरिकल फार्मूला है। तो यहाँ पे इस एम्पेरिकल फार्मूला को हम लिखेंगे empirical formula mass, empirical formula mass, short form में हम इसको लिखेंगे E F M, empirical formula mass. अगर इसकी अगर मैं बात करूं तो एम्पेरिकल फार्मूला मास देखो यहाँ पे एक कार्बन है, दो हाइड्रोजन है, एक ऑक्सीजन है। कार्बन का एटॉमिक मास 12, हाइड्रोजन का एटॉमिक मास 1 मल्टीप्लाइड बाय 2 करेंगे, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16, 1 ही है। तो इन सब की अगर मैं एडिशन करूंगा तो ये आएगा 30। ये कितना आएगा 30। और इन दोनों को अगर मैं डिवाइड कर दूं, किसको, that is molecular formula mass divide by empirical formula mass अगर मैं कर दूं तो हमें देखो कैंसिल करने पे 0 से 0 कैंसिल हो जाएगा, और 18 डिवाइड बाय 3 यानी कि हमें 6 मिलेगा। यानी कि हमें जो नंबर जैसे कै-, कैसे हम कैलकुलेट करते हैं, इस नंबर को हम कैसे कैलकुलेट करते हैं उस चीज़ का हमें फॉर्मूला मिल जाएगा। तो वो होगा number equals to, number equals to molecular formula mass divided by empirical formula mass.
नंबर इक्वल्स टू क्या? Molecular formula mass divided by empirical formula mass, जो कि ये इंपॉर्टेंट है। क्लियर? ठीक है कि नंबर कैसे फाइंड आउट करते हैं हमने इसको देख लिया। तो ठीक है, चलो नंबर तो फाइंड आउट कर लिया हमने कि कैसे नंबर को फाइंड आउट करना है। अब यहाँ पे मुझे जो क्वेश्चन दिए जाते हैं, क्वेश्चंस में किस तरीके से किया जाता है, आपको ये ना ही नंबर दिया जाता है, आपको क्वेश्चन में दिया जाता है सिर्फ मॉलिक्यूलर फार्मूला मास या फिर मॉलिक्यूलर मास बोलेगा या फिर मोलार मास बोलेगा। क्लियर? ठीक है, तो उससे हमें नंबर फाइंड आउट करना आना चाहिए। तो उसके लिए हमें इंपेरिकल फार्मूला मास पता होना चाहिए, वो क्वेश्चन में नहीं दिया जाता है। तो इंपेरिकल फार्मूला मास हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? पहले हम इंपेरिकल फार्मूला को फाइंड आउट करेंगे, फिर ही हम इंपेरिकल फार्मूला मास को क्या करेंगे, फाइंड आउट करेंगे। क्लियर? ठीक है, तो अब दूसरी चीज यहाँ पे देखो, इस मॉलिक्यूलर फार्मूला को मैंने, सॉरी, इस इंपेरिकल फार्मूला को मैंने इस नंबर से मल्टीप्लाई करने के बाद मुझे क्या मिला, मॉलिक्यूलर फार्मूला। तो यहाँ पे मैं M F equal to, M F यानी कि क्या, molecular formula equals to empirical formula multiplied by number लिख सकता हूं। मॉलिक्यूलर फार्मूला इक्वल्स टू क्या, empirical formula multiplied by number. तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इन इक्वेशंस को यानी कि इन फार्मूलाज को हम क्वेश्चन में कैसे अप्लाई करते हैं इसके बारे में हम आप बात करते हैं। क्लियर? ठीक है, तो उससे पहले हम और एक चीज देखेंगे, जैसे कि कुछ मॉलिक्यूल्स लेंगे हम, उन मॉलिक्यूल्स के एम्पेरिकल फार्मूला डायरेक्टली कैसे लिखे जाते हैं। क्लियर? ठीक है, तो उनको पहले हम देखेंगे, तो ये इंपॉर्टेंट चीज है। तो चलो बढ़ता हूं मैं आगे नेक्स्ट पॉइंट की ओर। अब यहाँ पे अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करूं तो देखो नेक्स्ट पॉइंट जैसे कि हाँ ये वाला। क्लियर? ठीक है, अब इस नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो ये नेक्स्ट पॉइंट दैट इज यहाँ पे मॉलिक्यूलर फार्मूला गिवन है आपको, आपको लिखना क्या है, इंपेरिकल फार्मूला लिखना है। क्लियर? अब इस इंपेरिकल फार्मूला को लिखने के लिए देखो क्या करेंगे हम, यहाँ पे सी सिक्स एच ट्वेल्व ये मॉलिक्यूल गिवन है। अब इस सी सिक्स एच ट्वेल्व में अगर एक नंबर मैं कॉमन निकाल दूं, अगर एक नंबर मैं क्या निकाल दूं, कॉमन, तो यहाँ पे देखो कॉमन नंबर क्या निकलेगा बेटा, 6। कॉमन नंबर क्या निकलेगा, 6। तो यहाँ पे अगर 6 को अगर मैं कॉमन निकाल दूं, क्लियर, थोड़ा पेन का कलर हम चेंज कर लेंगे, यहाँ पे आपको दिखेगा नहीं वरना। अगर कॉमन नंबर अगर मैं यहाँ पे 6 निकाल दूं, देखो होगा क्या, जैसे कि ये। क्लियर? तो यहां से अगर कॉमन नंबर 6 अगर निकल जाए तो ये कार्बन 1 रहेगा और हाइड्रोजन 2 रहेंगे, तो एम्पेरिकल फार्मूला बनेगा C H two. Empirical formula क्या बनेगा, सी एच टू। अब यहाँ पे बेंजीन है, यहाँ पे भी कॉमन 6 निकलेगा तो इंपेरिकल फार्मूला आएगा सी एच। यहाँ पे दो ही नंबर कॉमन निकलेगा तो यहाँ पे ये आएगा बी एस थ्री। तो देखो यहाँ पे कोई भी एटम पॉइंट में नहीं रहना चाहिए, यानी कि जैसे कि बी एच वन पॉइंट फाइव ऐसे नहीं रहना चाहिए। क्लियर? ठीक है, तो कोई भी एटम पॉइंट में नहीं रहना चाहिए। अब N A two S O four, N A two S O four में दो सोडियम है, एक सल्फर है, चार ऑक्सीजन है। तो यहाँ पर अगर मैं कॉमन निकालना चाहूं तो दो को मैं कॉमन नहीं निकाल सकता। क्यों? क्योंकि अगर मैंने दो कॉमन निकाला तो इस नंबर को, ठीक है, सोडियम तो एक हो जाएगा लेकिन सल्फर 0.5 हो जाएगा। और अभी मैंने आपको बोला था कोई भी एटम पॉइंट में नहीं जाना चाहिए, तो यहाँ पे कॉमन एक ही निकलेगा। तो यहाँ पर देखो जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वही क्या रहेगा, एम्पेरिकल फार्मूला। क्लियर? और इसकी बात करूं that is the C S three C O H, तो बच्चों को इसको ऐसे लिखने में, ऐसे लिखने के बाद दिक्कत आती है, तो इसको दूसरी तरीके से ऐसे भी लिख सकते हैं हम। कार्बन कितने हैं बेटा, दो, तो यहाँ पे इसको सी टू, हाइड्रोजन कितने हैं चार और ऑक्सीजन कितने हैं दो, C two H four O two, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, C two H four O two, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। अब यहाँ से अगर देख लूँ तो कॉमन कितना निकलेगा, दो, तो यहाँ से दो को अगर कॉमन निकालूँ तो आपका एम्पेरिकल फॉर्मूला बनेगा that is C H two O. और इसकी अगर बात करूं तो यहाँ पे देखो एल्यूमिनियम कितने हैं, दो। अब ब्रैकेट में एस ओ फोर लिखा है और उसके बेस में थ्री लिखा है, तो सल्फर एटम कितने हैं, तीन हैं, ऑक्सीजन एटम कितने हैं, ट्वेल्व हैं। तो अगर मैं दो से सबको डिवाइड करूंगा तो सल्फर पॉइंट में चला जाएगा। दो से अगर सबको डिवाइड करूं तो सल्फर किस में चला जाएगा, पॉइंट में। क्लियर? ठीक है, एक तो कॉमन निकालो या डिवाइड करके देख लो। क्लियर? ठीक है, तो हम यहां से कुछ भी कॉमन नहीं निकाल सकते। क्यों? क्योंकि स-, दो से अगर डिवाइड करेंगे सबको तो एल्यूमिनियम तो एक हो जाएगा, लेकिन सल्फर कितना हो जाएगा 1.5 और ऑक्सीजन कितना हो जाएगा 6, लेकिन सल्फर 1.5 हुआ। तीन से अगर करूं तो ये पॉइंट में चला जाएगा, तो इसलिए यहाँ से हम कुछ भी कॉमन या फिर किसी भी नंबर से इसको डिवाइड नहीं कर सकते। तो जो मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा वही इसका क्या होगा, empirical formula, A L two S O four thrice. और इस लास्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो H three P O four, इस थ्री पी ओ फोर में भी तीन हाइड्रोजन है, एक फॉस्फोरस है और चार क्या है, ऑक्सीजन एटम है। तो यहाँ से फॉस्फोरस देखो एक ही है तो किसी से भी डिवाइड नहीं कर सकते, तो यहाँ पे ये एच थ्री पी ओ फोर ही रहेगा। जो एम्पेरिकल फार्मूला, सॉरी जो मॉलिक्यूलर फार्मूला है वही उसका क्या रहेगा, एम्पेरिकल फार्मूला। चीज क्लियर? ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है। ये तो थे आसान आसान से क्वेश्चन। तो देखो अब इसके ऊपर कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्लियर, नीट की एग्जाम में। तो यहाँ पे इसकी हम बात करते हैं। ये रहा आपका फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन में आपको एक तो परसेंटेज देगा वो, क्वेश्चन में आपको क्या देगा वो, परसेंटेज दे सकता है, या क्वेश्चन में आपको नंबर दे सकता है एटम्स का, क्लियर, या फिर क्वेश्चन में आपको वो डायरेक्टली मोल रेशो दे सकता है। क्या दे सकता है, मोल रेशो। तो क्वेश्चंस को करेंगे हम यहाँ पे। पहला क्वेश्चन देखो, स्टेप बाय स्टेप कुछ स्टेप्स यहाँ पे करने होते हैं, वो सारे स्टेप्स मैं आपको बता दूं। यहाँ पे क्या है, a compound is form by two elements X and Y. दो एलिमेंट से ये कंपाउंड बन रहा है, किससे, एक्स एंड वाई से। Atomic mass of X is 25 and atomic mass of Y is 16। Compound contains 75% X.
कंपाउंड कंटेन्स क्या, 75% X and the molecular mass of the compound. देखो यहाँ पे मॉलिक्यूलर मास आपको गिवन है कितना, 132। Then calculate the molecular formula of the compound. तो करना क्या है, परसेंटेज आपको गिवन है, तो स्टेप्स क्या करनी है आपको। देखो पहला कौन से कौन से एलिमेंट हैं, एक्स और वाई, तो इन एलिमेंट्स को इस तरीके से ऐसे यहाँ पे लिखना है। एक साइड आपको एक्स लिखना है और एक साइड आपको क्या लिखना है, वाई। क्लियर, ठीक है। अब यहाँ पे आपको स्टेप वन, आपको स्टेप वन क्या करना है, परसेंटेज को आपको मास कंसिडर करना है। परसेंटेज को आपको क्या कंसिडर करना है, मास। तो ये 75% है, तो हम x को कितना कंसिडर करेंगे, 75 ग्राम कंसिडर करेंगे x को। और यहाँ पे y, अब y का तो परसेंटेज क्वेश्चन में गिवन है नहीं, तो y को कितना लेंगे बेटा, कभी भी परसेंटेज का टोटल अगर देखा जाए तो 100 होता है। अगर x 75 है तो y 25 होगा, 25% होगा, तो यहाँ पे इसका जो मास आएगा ये आएगा 25 ग्राम। इसका मास कितना आया, 25 ग्राम। अब यहाँ पे सेकंड स्टेप की अगर मैं बात करूं तो स्टेप 2 हमें करना है। पहली स्टेप हमने क्या की, परसेंटेज को मास कंसिडर किया। अब दूसरी स्टेप हमें करना है, मास से मोल्स कैलकुलेट करना है। मास से मोल्स कैलकुलेट करना है और मोल्स कैलकुलेट करते वक्त एटॉमिक मास से ही आपको डिवाइड करना है। मोल्स कैलकुलेट करते वक्त क्या करना है, एटॉमिक मास से ही डिवाइड करना है। तो यहाँ पे moles that is small N से डिनोट किया जाता है मोल्स को, तो 75 डिवाइडेड बाय एक्स का एटॉमिक मास आपको क्वेश्चन में गिवन है जो कि कितना है 25। तो यहाँ पे अगर मैं 75 डिवाइड बाय 25 करूंगा तो ये कितना आएगा, 3 मोल। क्लियर। अब यहाँ पे भी सेकंड स्टेप देख लो, दैट इज 25 डिवाइडेड बाय इसका एटॉमिक मास। एटॉमिक मास कितना है, 16। एटॉमिक मास कितना है, 16। तो 16 से अगर हम डिवाइड करेंगे, क्लियर, ठीक है, अगर 4 से कैंसिल करूं तो 4 4 ज़ा कितना, 16, और <clears throat> 4 6 ज़ा कितना, 24। 4 6 ज़ा कितना, 24। क्लियर, नियर अबाउट कर रहा हूं। तो यहाँ पे आप अगर और इसको 4 से अगर कैंसिल करूं तो दैट इज 4 1 ज़ा 4, तो यहाँ पे लिखता हूँ 4 1 ज़ा 4, पॉइंट देना पड़ेगा, कितना रिमेनिंग, 2 रिमेनिंग, तो 4 5 ज़ा 20, तो ये आया 1.5। ये कितना आया, 1.5। क्लियर, ठीक है। यहाँ पे चाहे तो अप्रोक्सीमेट का साइन मैं लगा दूं, क्लियर, क्योंकि हमने इसको 6 टाइम ही कैंसिल किया है, आगे फर्दर कैंसिल नहीं किया है। तो ये 1.5 आया, ये 3 मोल आया। अब यहाँ पे सेकंड स्टेप हो गई, क्लियर। पहली स्टेप क्या थी, परसेंटेज को मास कंसीडर करो। दूसरी स्टेप क्या थी, मास से मोल्स कैलकुलेट करो और मोल्स कैलकुलेट करते वक्त एटॉमिक मास से ही डिवाइड करो। अगर आपको क्वेश्चन में क्लोरीन बोला गया है तो आपको सी एल टू नहीं लेना है, आपको सिर्फ सी एल लेना है। क्वेश्चन में अगर आपको हाइड्रोजन बोला गया है तो आपको हाइड्रोजन के लिए सिर्फ और सिर्फ एच लेना है, एच टू नहीं लेना है। अगर आपने एच टू ले लिया तो आपने गलती कर दी।
क्लियर? ठीक है, तो यहाँ पे ये सब में इंपॉर्टेंट चीज है, जब भी हम मोल्स कैलकुलेट करेंगे किससे डिवाइड करेंगे, एटॉमिक मास से। अब third and that is the second last step या लास्ट स्टेप भी बोल सकते हो, करना क्या है, इनमें से जो छोटे मोल्स हैं, स्मॉल वैल्यू जो रहेगी मोल्स की, उस वैल्यू से सभी मोल्स को आपको क्या करना है, डिवाइड। स्मॉल वैल्यू कौन है, दैट इज 1.5, तो 1.5 से सबको डिवाइड कर दो, तो यहाँ पे ये 3 डिवाइडेड बाय 1.5, तो ये आ जाएगा बेटा कितना, 2। और यहाँ पे ये थर्ड स्टेप दैट इज 1.5 डिवाइडेड बाय 1.5, अगर इसको डिवाइड कर दूं तो ये आ जाएगा कितना, 1। इसका मतलब आपका x कितना आया 2, y कितना आया 1। x कितना आया 2 और y कितना आया 1। तो ये रहा आपका एटम्स का रेशो और इसी रेशो को बोला जाएगा एम्पेरिकल फार्मूला। तो यहाँ पे एम्पेरिकल फार्मूला जो रहेगा वो एम्पेरिकल फार्मूला क्या रहेगा, एक्स वाई, सॉरी देखना पड़ेगा एक बार, that is X to Y. Empirical formula क्या रहेगा, एक्स टू वाई। क्लियर? अब ये तो आया एम्पेरिकल फार्मूला। अब इस एम्पेरिकल फार्मूला का अगर मैं एम्पेरिकल फार्मूला मास बोलूं, that is empirical formula mass, एक बार आपको एम्पेरिकल फार्मूला अगर पता चल गया तो उससे हम एम्पेरिकल फार्मूला मास बता सकते हैं। तो x का एटॉमिक मास कितना है 25 और उसका है 16, तो 25 मल्टीप्लाइड बाय 2 करूंगा तो यहाँ पे चलो लिख ही देता हूँ, 25 मल्टीप्लाइड बाय 2 प्लस कितना 16, तो ये कितना हुआ 50, 50 प्लस 16, तो यहाँ पे कर देते हैं, दैट इज ये 50 प्लस 16 66। एम्पेरिकल फार्मूला कितना हुआ 66। क्लियर? ठीक है, तो आप क्वेश्चन में आपको मॉलिक्यूलर फार्मूला मास, ये तो हुआ एम्पेरिकल फार्मूला मास, क्वेश्चन में आपको मॉलिक्यूलर फार्मूला मास गिवन है, ये क्या है गिवन, मॉलिक्यूलर फार्मूला मास आपको क्वेश्चन में गिवन है कितना 132, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ये 132 आपको मॉलिक्यूलर फार्मूला मास गिवन है। क्लियर? तो हमें देखो मॉलिक्यूलर फार्मूला फाइंड आउट करना है, क्या फाइंड आउट करना है, मॉलिक्यूलर फार्मूला। तो हम पहले नंबर फाइंड आउट करेंगे, तो यहाँ पे मैं number equals to molecular formula mass divided by empirical formula mass. तो मॉलिक्यूलर फार्मूला मास कितना है बेटा, that is molecular formula mass है 132 divided by empirical formula mass कितना आया 66, तो 66 का डबल दैट इज 132 होता है। 66 का डबल कितना होता है 132, यानी कि नंबर कितना आया 2, नंबर कितना आया 2। तो यहाँ पे molecular formula equals to empirical formula multiplied by क्या नंबर। तो एम्पेरिकल फार्मूला कितना है, एम्पेरिकल फार्मूला है एक्स टू वाई, मल्टीप्लाइड बाय नंबर कितना है 2, तो यह आया आपका molecular formula that is X four Y two, X four Y two. Clear? अब कुछ बच्चे क्या करते हैं, इसको और सिंपलेस्ट फॉर्म में लेके जाते हैं, यानी कि इसको भी 2 से डिवाइड करेंगे। क्लियर? इसको आगे फर्दर बेटा 2 से डिवाइड नहीं करना है, क्योंकि molecular formula actual number of atoms present in a molecule कितने होते हैं वो बताता है। आपको रेशियो फाइंड आउट नहीं करना है, एम्पिरिकल फार्मूला के लिए आपको रेशियो फाइंड आउट करना है। क्लियर? ठीक है, लेकिन हमें मॉलिक्यूलर फार्मूला बोला है तो इस क्वेश्चन का हमारा आंसर यही रहेगा, इसको फर्दर 2 से डिवाइड नहीं करना है। क्लियर? ठीक है, तो ये रहा एक टाइप का क्वेश्चन। तो जरूरी क्या है, परसेंटेज को मास कंसिडर करो, या फिर अगर आपको क्वेश्चन में मास रेशियो भी अगर गिवन है तो उस मास रेशियो को एज मास ही कंसिडर कर लो। क्लियर? ठीक है, तो पहली स्टेप तो मास को, दैट इज परसेंटेज को मास कंसिडर कर लिया। दूसरी स्टेप मास से मोल्स कैलकुलेट किए, और मोल्स कैलकुलेट करते समय किससे डिवाइड किया, एटॉमिक मास से। ये चीज क्लियरली ध्यान में रखना, मैंने बोला है अभी थोड़ी देर पहले, अगर क्वेश्चन में हाइड्रोजन दे, सिर्फ हाइड्रोजन लिख कर दे, आपको एच टू नहीं लेना है, आपको एच ही लेना है। इंपेरिकल फार्मूला का अगर क्वेश्चन है, क्वेश्चन में अगर क्लोरीन बोला है तो आपको सी एल ही लेना है। क्लियर? ऑक्सीजन अगर बोला है तो ओ लेना है, ओ टू नहीं लेना है। क्लियर? और अगर नाइट्रोजन बोला है तो आपको एन लेना है, एन टू नहीं लेना है। दूसरे स्टेप से मोल्स कैलकुलेट कर लिए। क्लियर? तो तीसरे स्टेप क्या करेंगे, जो कुछ स्मॉल वैल्यू रहेगी मोल्स की, उस वैल्यू से सारे मोल्स की वैल्यू को क्या करेंगे, डिवाइड, और जो कुछ नंबर आएगा वो एटम्स का रेशियो होगा और वही हमारा एम्पेरिकल फॉर्मूला होगा। क्लियर? तो आपने इसको कॉपी कर लिया होगा, एक बार फिर भी मैं आपको दिखा दूं, दैट इज द पूरा सोल्यूशन। तो ये रहा क्वेश्चन और उसका सोल्यूशन। तो चलो बात करते हैं अब अगले नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, यहाँ पे देखो और एक कंसेप्ट का आपको यूज करा है, that is the law of conservation of mass. यहाँ पे आपको what is the empirical formula of manganese oxide if 100 gram of metal oxide contains कितना, 60 ग्राम मेटल बोला है। 60 ग्राम क्या बोला है, मेटल। तो यहाँ पे देखो, अब इसकी अगर मैं बात करूं तो इस क्वेश्चन में आपको दो कंसेप्ट को यूज करा है, कौन सा कौन सा, that is law of conservation of mass और दूसरा है एम्पिरिकल फार्मूला। तो यहां से मुझे मेटल कौन है अपना, मैंगनीज है। मेटल कौन है, मैंगनीज। क्लियर? अब यहाँ पे एम एन मेटल को मैं एम ही लिखता हूं और ऑक्सीजन को ओ लिखता हूं। तो पहले स्टेप की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे देखो 100 gram of metal oxide contain 60 gram metal. Metal कितना है, 60 ग्राम है। अगर मेटल 60 ग्राम है तो ऑक्सीजन कितना होगा, 40। क्यों? क्योंकि इसमें से अगर मैं इसको माइनस करूंगा तो मास किसका मिलेगा, ऑक्सीजन का। मेटल ऑक्साइड में से अगर आपने मेटल को माइनस किया तो मास किसका मिलेगा, ऑक्सीजन का। तो यहाँ पे ऑक्सीजन का मास कितना, 40 ग्राम।
क्लियर। अब यहाँ पे सेकेंड स्टेप, सेकेंड स्टेप क्या है, मोल्स। मोल्स कैलकुलेट करने के लिए 60 डिवाइडेड बाय इसका एटॉमिक मास क्वेश्चन में आपको गिवन है, दैट इज 60 डिवाइडेड बाय कितना, 55। तो यहाँ पे 60 डिवाइड बाय 55 अगर हम करेंगे तो ये अप्रॉक्सीमेटली 1 पॉइंट समथिंग कुछ आएगा, दैट इज 1.0 समथिंग। तो इसको 1 ही लिखता हूं मैं। और यहाँ पे अगर हम ये करेंगे, इसकी सेकंड स्टेप करेंगे तो इसका मोल्स इक्वल टू 40 डिवाइड बाय, गलती से भी 32 मत करना, गलती से भी 32 मत करना, 40 डिवाइडेड बाय कितना करेंगे हम, 16। तो 40 डिवाइड बाय 16 अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो 40 डिवाइड बाय 16 करने के बाद आपका आंसर जो आएगा वो आंसर आएगा दैट इज द 2.5। ये आंसर कितना आया, 2.5। ये मोल है और ये भी मोल है। अब इन दोनों में छोटा नंबर अगर मैं देखूं तो ये अप्रॉक्सीमेटली 1 आएगा, क्लियर, 1.0 समथिंग आएगा। तो यहाँ पे मैंने 1 कर दिया उसको और ये 2.5 आएगा। तो यहाँ पे आपका मेटल कितना आया, दैट इज 1 मोल, और ऑक्सीजन के मोल 2.5 आए। तो छोटे मोल्स कौन है, दैट इज 1, तो 1 डिवाइड बाय 1 करेंगे तो ये 1 आएगा। और यहाँ पे थर्ड स्टेप करूँ, दैट इज 2.5 डिवाइड बाय 1 करूँगा तो ये 2.5 आएगा। तो इसका एम्पेरिकल फार्मूला जो रहेगा, इसका एम्पेरिकल फार्मूला क्या रहेगा, दैट इज एम ओ 2.5। तो यहाँ पे हम करते हैं that is empirical formula equals to M, oxygen कितना है 2.5। तो मैंने आपको बोला था कि हम किसी भी एलिमेंट को पॉइंट में नहीं रख सकते, तो यहाँ पे ऑक्सीजन पॉइंट में आया है, तो यहाँ से इस पॉइंट को हटाने के लिए हम इसको 2 से मल्टीप्लाई करेंगे। क्लियर, आप किसी भी नंबर से आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, 2 3 4 5 6 7 8, एक नंबर से आपको मल्टीप्लाई कर कर देखना है उसे। आपको इस नंबर को सिंपलेस्ट करना है, पॉइंट में नहीं रखना है। आपको इस नंबर को क्या करना है, सिंपलेस्ट, पॉइंट में नहीं रखना है। तो इसको अगर मैंने 2 से मल्टीप्लाई कर दिया तो 2 से मल्टीप्लाई करने के बाद ये कितना हो जाएगा, एम टू ओ फाइव। अब मैंने बोला तो है आपको 2 से मल्टीप्लाई करो, लिखा नहीं है यहाँ पे, डायरेक्टली मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। तो एक सिंपलेस्ट फॉर्मूला बनना चाहिए, पॉइंट में नहीं रहना चाहिए। तो ये रहा बेटा आपका empirical formula M two O five. M यानी कि मैंगनीज है, मेटल है, क्लियर, तो मेटल को हमने एम ही लिखा है, तो एम टू ओ फाइव ये रहा आपका आंसर। क्लियर। तो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अच्छा क्वेश्चन था, क्लियर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे देखो आपको इस क्वेश्चन में in a compound X atomic mass 10 दिया है, वाई का एटॉमिक मास 15 दिया है, contains X and Y in three is to three molar ratio. Three is to three क्या mole ratio, find the empirical formula of the compound. तो सब में जरूरी चीज, अगर आपको क्वेश्चन में मोल रेशो गिवन है तो जो मोल रेशो आपको गिवन है वही आपका क्या होगा, एम्पेरिकल फार्मूला। क्लियर, जो मोल रेशो होगा वही क्या होगा, एम्पेरिकल फार्मूला। आपको यहाँ पे मास वगैरह कुछ कंसिडर करना या कैलकुलेट करना इस चक्कर में नहीं जाना है। आपको यहाँ पे क्या, जो मोल रेशो है वही आपका क्या होगा, एम्पेरिकल फार्मूला।
कब? अगर वो मोल रेशियो है तब। अगर यहाँ पे मास रेशियो गिवन होता तो उस मास रेशियो को हम मास कंसिडर करते। अगर यहाँ पे बोला होता कि मास रेशियो है तो 3 ग्राम एक्स लेते और 3 ग्राम हम क्या लेते, वाई, बाद में मोल्स कैलकुलेट करते और मोल्स में के छोटे नंबर से सभी मोल्स को डिवाइड कर कर हम इंपेरिकल फार्मूला को फाइंड आउट करते। लेकिन ये क्या है, मोल रेशियो है, तो जो मोल रेशियो होगा वही क्या होगा, इंपेरिकल फार्मूला। क्लियर है? क्लियर। तो ये रहा आपका इंपेरिकल फार्मूला। हाँ, इसको अब और आप सिंपलेस्ट फॉर्म में ले जा सकते हो, एक्स वाई की फॉर्म में ला सकते हो, क्योंकि ये क्या है, इंपेरिकल फार्मूला है। क्लियर? ठीक है, तो ये रहा हमारा that is the empirical formula का पॉइंट। चलो तो हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is the limiting reagent. Empirical formula को अभी हमने देखा, उसके क्वेश्चंस भी देखे, तो हम next topic that is the limiting reagent, that is the most important topic. Clear? ठीक है, तो लिमिटिंग रिएजेंट की अगर मैं बात करूं तो लिमिटिंग रिएजेंट देखो नाम में ही है लिमिटिंग। तो जब रिएक्शन में एक आध रिएजेंट, एक आध रिएक्टेंट, रिएजेंट की बजाय मैं रिएक्टेंट बोलता हूं, क्लियर? ठीक है, तो मोर क्लियर होगा आपको। एक आध रिएक्शन में जो रिएक्टेंट है, अब देखो फॉर एग्जांपल जैसे कि इस रिएक्शन की अगर मैं बात करूं that is N two plus three H two, balance करके लिख रहा हूं already, that gives 2 moles of N H three. इस रिएक्शन की अगर मैं बात करूं तो इस रिएक्शन में अगर ये दोनों रिएक्टेंट है, इस दोनों रिएक्टेंट में से एक रिएक्टेंट पहले ही खत्म हो जाए, यानी कि जल्दी खत्म हो जाए और ये बच जाए, तो इसको बोला जाता है लिमिटिंग रिएजेंट। जो रिएक्शन में पहले खत्म होता है, जो रिएक्शन में क्या पहले खत्म होता है उसे क्या बोला जाता है, लिमिटिंग रिएजेंट बोला जाता है। अगर हाइड्रोजन पहले खत्म हुआ और नाइट्रोजन बच गया तो हाइड्रोजन लिमिटिंग होगा और लिमिटिंग रिएजेंट होगा, और नाइट्रोजन पहले खत्म हो गया और हाइड्रोजन बच गया तो नाइट्रोजन क्या होगा, लिमिटिंग रिएजेंट। क्लियर? तो बेटा आपको ये चीज क्लियर होनी चाहिए कि लिमिटिंग रिएजेंट को क्वेश्चन में कब यूज किया जाता है, that is much more important point कि लिमिटिंग रिएजेंट कब यूज करना है। आप कभी भी लिमिटिंग रिएजेंट को यूज नहीं कर सकते हो। तो लिमिटिंग रिएजेंट को कब यूज करना है, जब आपको क्वेश्चन में, ध्यान से सुनना और लिखकर भी रखना, जब आपको क्वेश्चन में दोनों ही रिएक्टेंट्स के, जब आपको क्वेश्चन में क्या दोनों ही रिएक्टेंट के अमाउंट गिवन हो, अमाउंट यानी कि क्या, एक तो आपको मास दे सकता है, एक या फिर आपको वो मोल दे सकता है, या फिर आपको वॉल्यूम दे सकता है, या फिर आपको वो नंबर दे सकता है पार्टिकल्स का, या फिर concentration and volume. Concentration and क्या, वॉल्यूम। कॉन्सेंट्रेशन एंड वॉल्यूम से हम मोल्स फाइंड आउट कर सकते हैं। कॉन्सेंट्रेशन यानी कि मोलैरिटी, मोलैरिटी के आपको वैल्यू देगा और वॉल्यूम वो आपको देगा, तो मोलैरिटी मल्टीप्लाइड बाय वॉल्यूम अगर करोगे तो आपको क्या आएंगे, मोल्स। क्लियर? ठीक है, तो ये चीजें अगर आपको गिवन है, कुछ भी एक चीज, क्या बोला मैंने? क्वेश्चन में अगर आपको दोनों रिएक्टेंट्स का अमाउंट गिवन है, अमाउंट यानी कि मास हो सकता है, मोल हो सकता है, दैट इज नंबर हो सकता है, वॉल्यूम हो सकता है और कॉन्सेंट्रेशन एंड वॉल्यूम, क्लियर, ये कुछ भी आपको दिया जा सकता है, तभी आपको क्या यूज करना है, लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट अप्लाई करना है। पहली चीज क्लियर कि लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट कब अप्लाई करना है, कब अप्लाई करना है, वापस दोहराओ साथ साथ, लिमिटिंग रिएजेंट का कंसेप्ट कब अप्लाई करना है, जब क्वेश्चन में दोनों ही रिएक्टेंट का अमाउंट अगर गिवन है तब, यानी कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन इन दोनों का अगर आपको अमाउंट गिवन है, इसका अगर आपने मास, क्वेश्चन ने आपको इसका मास दे दिया और इसके मोल्स दे दिए, तो दोनों का अमाउंट गिवन है, क्लियर। दोनों के मोल्स देगा या फिर दोनों का नंबर देगा या फिर दोनों का कॉन्सेंट्रेशन एंड वॉल्यूम देगा, क्लियर। सी एंड वी करता हूं, कॉन्सेंट्रेशन एंड वॉल्यूम और इसका भी कॉन्सेंट्रेशन एंड वॉल्यूम, क्लियर। कुछ भी दे सकता है अगर आपको क्वेश्चन में दोनों ही रिएक्टेंट्स का अमाउंट अगर गिवन है तब आपको क्या अप्लाई करना है, लिमिटिंग रिएजेंट, क्लियर, ठीक है। तो यहां पे देखो, अब लिमिटिंग रिएजेंट ये तो मैंने बता दिया कि कब अप्लाई करना है, अब कैसे अप्लाई करना है, तो सब में पहली चीज आपको करनी है, क्वेश्चन में अगर डाटा आपको अगर मास गिवन है, नंबर गिवन है, कॉन्सेंट्रेशन वॉल्यूम गिवन है या सिर्फ वॉल्यूम गिवन है, तो इससे पहले आपको मोल्स कैलकुलेट करना है। पहले आपको क्या कैलकुलेट करना है, मोल्स। तो स्टेप 1 क्या रहेगी हमारी, हम मोल्स को कैलकुलेट करेंगे। किसको कैलकुलेट करेंगे, मोल्स को कैलकुलेट करेंगे। दूसरी स्टेप हमारी रहेगी, हम बैलेंस केमिकल रिएक्शन लिखेंगे। पहले तो मोल्स कैलकुलेट कर लोगे, दूसरी चीज बैलेंस केमिकल रिएक्शन लिखोगे, तीसरी चीज दैट इज थर्ड स्टेप हम करेंगे लिमिटिंग रिएजेंट को फाइंड आउट और उसके बाद हम करेंगे calculation on the basis of limiting reagent and related with standard reaction या फिर बैलेंस केमिकल रिएक्शन। तो वो कैसे करेंगे, सारी चीजें हम क्वेश्चन में देखते हैं, क्लियर। आपको ये चीज क्लियरली ध्यान में होनी चाहिए कि रिएक्शन, सॉरी, क्वेश्चन में दोनों ही रिएक्टेंट का अगर आपको अमाउंट गिवन है तभी इसको आपको क्या करना है, यूज करना है, क्लियर। तो चलो अब यहाँ पे दैट इज क्वेश्चन की ओर मैं आता हूं डायरेक्टली। तो क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं इसके, तो ये रहा हमारा question. When 2 mole of nitrogen reacts with 5 mole of hydrogen, then find the moles of ammonia and find the moles of excess reagent. Clear? <clears throat> आपको अगर ये गिवन है देखो क्या गिवन है, 2 मोल ऑफ क्या, नाइट्रोजन रिएक्ट्स विद क्या, 5 mole of that is hydrogen, then find the moles of what, ammonia. यानी कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर क्या बना रहे हैं, अमोनिया। नाइट्रोजन और हाइड्रोजन मिलकर क्या बना रहे हैं, अमोनिया बना रहे हैं। तो यहाँ पे आपको पहली चीज ये क्लियर होनी चाहिए कि नाइट्रोजन और हाइड्रोजन क्या है, रिएक्टेंट है, और इन दोनों रिएक्टेंट का क्वेश्चन में अमाउंट गिवन है, और इन दोनों रिएक्टेंट का क्वेश्चन में अगर अमाउंट गिवन है तो आपको क्या अप्लाई करना है, लिमिटिंग रिएजेंट, इस कंसेप्ट को आपको अप्लाई करना है। क्लियर? ठीक है, तो यहाँ पे देखो दैट इज एन टू, मोल्स तो गिवन है तो मोल्स क्या फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको मास वगैरह गिवन होता तो स्टेप 1 हम वही करते कि मोल्स पहले फाइंड आउट करते। तो मोल्स ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है तो अब हम मोल्स फाइंड आउट नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली स्टेप 2 की ओर जाएंगे। क्या कि बैलेंस केमिकल रिएक्शन आपको लिखना है। नाइट्रोजन की रिएक्शन किसके साथ है, हाइड्रोजन के साथ है, और इससे क्या बन रहा है, एन एच थ्री। इससे क्या बन रहा है, एन एच थ्री। तो बेटा यहाँ पे नाइट्रोजन कितना है, 2, तो यहाँ पे भी नाइट्रोजन को हम 2 करेंगे। क्लियर? यहाँ पे हाइड्रोजन कितने हैं, 2, यहाँ पे हाइड्रोजन है 6, तो यहाँ पे 3 से मल्टीप्लाई, तो ये हो गई आपके रिएक्शन बैलेंस। क्लियर? ठीक है, तो अब रिएक्शन में अगर मैं बोलूं नाइट्रोजन के कितने मोल हैं, 1 मोल। रिएक्शन में, क्वेश्चन में नहीं पूछ रहा हूं मैं आपको, रिएक्शन में नाइट्रोजन के कितने मोल है, 1 मोल, हाइड्रोजन के कितने मोल हैं, 3 मोल, और यहाँ पे इसकी बात करूं अमोनिया की, तो अमोनिया के कितने मोल हैं, 2 मोल। तो ये क्वेश्चन में आपको इस तरीके से जो चीजें गिवन हैं उसको जो है आपको इस बॉक्स के नीचे लिखना है। यानी कि ये हो गई आपकी बैलेंस केमिकल रिएक्शन। क्वेश्चन में आपको नाइट्रोजन के कितने मोल हैं, 2, तो नाइट्रोजन के नीचे ही नाइट्रोजन के मोल लिखो, हाइड्रोजन के नीचे उसको मत जाने दो। क्लियर? ठीक है, अब हाइड्रोजन के कितने मोल गिवन है आपको क्वेश्चन में, that is the 5 mole given है, तो यहाँ पे लिख दिया 5 मोल। ये स्टेप 2 हमने अब कंप्लीट कर ली। अब हमें स्टेप 3 क्या करना है, स्टेप 3 करना है that is the limiting reagent को फाइंड आउट करना है। वो कैसे करते हैं, दो तरीके हैं, दोनों भी तरीके मैं आपको बता देता हूं। पहला तरीका देखो, दैट इज सिंपलेस्ट वन, क्या ये जो <clears throat> बैलेंस केमिकल रिएक्शन है, तो इस बैलेंस केमिकल रिएक्शन क्या कर रही है आपसे, एक मोल नाइट्रोजन को पूरी तरीके से खत्म होने के लिए 3 मोल हाइड्रोजन चाहिए। एक मोल नाइट्रोजन को पूरी तरीके से खत्म होने के लिए 3 मोल क्या चाहिए, हाइड्रोजन, या फिर 3 मोल हाइड्रोजन को पूरी तरीके से खत्म होने के लिए 1 मोल क्या चाहिए, नाइट्रोजन। यानी कि ये जो बैलेंस केमिकल रिएक्शन है ये 100% कंप्लीट हो जाएगी, यानी कि ये भी 1 मोल पूरी का पूरा खत्म हो जाएगा, ये 3 मोल पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, और 2 मोल क्या बनेगा, दैट इज द अमोनिया। तो हम बोल सकते हैं 1 मोल नाइट्रोजन को पूरी तरीके से खत्म होने के लिए 3 मोल हाइड्रोजन रिक्वायर्ड है। तो यहाँ पे हमारे पास कितना है, 2 मोल नाइट्रोजन, तो 1 के लिए 3 है तो 2 के लिए कितना रहेगा, 6। लेकिन ये हमारे पास 6 मोल है क्या, नहीं, तो ये वैल्यू 6 मोल से क्या है, कम। अगर ये वैल्यू 6 मोल से कम है तो हम इसको बोलेंगे लिमिटिंग रिएजेंट। अगर ये वैल्यू 7 मोल रहती, ये वैल्यू कितनी रहती? 7 मोल, तो एक मोल के लिए कितना? 3, तो दो के लिए कितना? 6, यानी कि 1 मोल रिक्वायर्स 3 मोल, तो 2 मोल रिक्वायर्स 6 मोल। अगर ये हमारी वैल्यू 7 मोल रहती तो ये होता एक्सेस रिएजेंट जो बच जाता है। क्लियर? 7 मोल रहती तब, लेकिन ये वैल्यू 7 मोल नहीं है, ये वैल्यू कितनी है? 5 मोल है, तो ये लिमिटिंग रिएजेंट है, तो ये क्या है? एक्सेस रिएजेंट है, ई आर, जो बच गया, यानी कि 2 मोल का 2 मोल पूरा का पूरा नहीं बचा। क्लियर? कितना खत्म हुआ वो भी नहीं पता, टोटल है ये, ये क्या है? टोटल, ये टोटल 2 मोल है हमारे पास। क्लियर? अब ये जो है पूरा का पूरा खत्म हुआ, ये जो है पूरा का पूरा क्या हुआ? खत्म। क्यों? क्योंकि ये क्या है? लिमिटिंग रिएजेंट, इसलिए 5 मोल पूरा का पूरा खत्म हुआ। तो अब हम फर्दर जो कुछ कैलकुलेशन करेंगे वो किसके बेसिस पे करेंगे? दैट इज लिमिटिंग रिएजेंट के बेसिस पे करेंगे। तो कैसे करेंगे? अब देखो यहाँ पे इसको चाहे तो थोड़ा सा अलग कलर से मैं आपको शो कर दूं, जैसे कि चलो हाँ, 3 मोल हाइड्रोजन से 2 मोल क्या बन रहा है? अमोनिया, बराबर। अब हाइड्रोजन को ही क्यों कंसिडर किया? क्योंकि जो कुछ कैलकुलेशन हमें करने हैं वो कैलकुलेशन किसके बेसिस पे हम करेंगे? दैट इज लिमिटिंग रिएजेंट के बेसिस पे हम करेंगे। तो यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट कौन है? हाइड्रोजन। तो 3 मोल हाइड्रोजन से 2 मोल क्या बन रहा है? अमोनिया। तो 5 मोल हाइड्रोजन से कितना मोल अमोनिया बनेगा? क्लियर? तो बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, 5 मल्टीप्लाइड बाय 2 करेंगे तो यहाँ पे आएगा 5 मल्टीप्लाइड बाय 2 और ये वैल्यू आएगी डिवाइड में, तो ये आया ten by three, ten by three यानी कि 3.33 मोल। कौन आया? अमोनिया। 3.33 मोल कौन आया? अमोनिया। इसके बेसिस पे ही हमें कैलकुलेशन करना है, लिमिटिंग रिएजेंट के बेसिस पे ही हमें क्या करना है? कैलकुलेशन। क्लियर? ठीक है, तो ये कैलकुलेट हमने कर लिया। अब और दूसरी चीज क्या है? दूसरी चीज जैसे कि मैं यहाँ पे कैलकुलेट कर लूं, हाँ चलो, अब 3 मोल हाइड्रोजन के लिए 1 मोल नाइट्रोजन रिक्वायर्ड है। क्लियर? 3 मोल हाइड्रोजन के लिए 3 मोल H2 के लिए 1 मोल क्या लगेगा? N2। तो हमारा हाइड्रोजन जो है वो कितना खत्म हुआ? 5 मोल। तो 5 मोल हाइड्रोजन के लिए कितना मोल नाइट्रोजन रिक्वायर्ड है? क्वेश्चन मार्क, पता नहीं है हमें वो। क्लियर? हाँ, आप बोलोगे सर 2 मोल है ना हमारे पास, बेटा वो 2 मोल टोटल है, ये पूरा का पूरा खत्म नहीं हुआ या फिर पूरा का पूरा बचा नहीं है, ये पूरा का पूरा फिनिश नहीं हुआ है या फिर पूरा का पूरा बचा हुआ नहीं है। तो ये कितना फिनिश हुआ और कितना बचा ये हमें कैलकुलेट करना है। अब देखो 3 मोल हाइड्रोजन को पूरी तरीके से खत्म होने के लिए 1 मोल नाइट्रोजन को पूरी तरीके से खत्म होना चाहिए।
क्लियर? एक मोल नाइट्रोजन पूरी तरीके से खत्म होना चाहिए, तभी तीन मोल हाइड्रोजन पूरी तरीके से क्या होगा, खत्म। तो हमारे पास पांच मोल हाइड्रोजन पूरी तरीके से खत्म हुआ है, तो उसके लिए कितना मोल नाइट्रोजन पूरी तरीके से खत्म हुआ वो हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो five multiplied by one divided by कितना, थ्री, और इसको अगर मैं कैलकुलेट करूं तो थ्री वन ज़ा थ्री, पॉइंट देंगे, दैट इज कितना रिमेनिंग, टू रिमेनिंग। क्लियर? ठीक है, तो अब टू रिमेनिंग अगर है तो पॉइंट दिया तो ट्वेंटी हुआ, तो थ्री सिक्स ज़ा एटीन, और टू रिमेनिंग तो थ्री सिक्स ज़ा एटीन, तो वन पॉइंट सिक्स सिक्स मोल आएगा ये। तो वन पॉइंट सिक्स सिक्स मोल क्या है, नाइट्रोजन जो है दैट इज एन टू, ये जो है ये क्या हुआ, बचा या फिर खत्म हुआ? खत्म हुआ बेटा। क्यों? क्योंकि थ्री मोल हाइड्रोजन को पूरी तरीके से खत्म होने के लिए एक मोल नाइट्रोजन का मैंडेटरी है खत्म होना, वो खत्म ही होना चाहिए। अगर ये मोल नाइट्रोजन के जो कि फिनिश हुए हैं तो ये भी मोल नाइट्रोजन के ही रहेंगे जो कि क्या हुए हैं, फिनिश हुए हैं। तो इतना मोल नाइट्रोजन क्या हुआ, फिनिश। तो रिमेनिंग कितना है, तो रिमेनिंग यहां पे लिखता हूं, that is remaining moles of nitrogen, short में लिखा है मैंने, दैट इज स्मॉल एन यानी कि मोल्स होते हैं। Remaining moles of nitrogen equals to total कितने थे हमारे पास, टू माइनस कितना करेंगे, वन पॉइंट सिक्स सिक्स। तो इन दोनों का सब्ट्रैक्शन अगर आप करोगे तो आपको आंसर आएगा जो बचे हुए मोल हैं वो। क्लियर? ठीक है, तो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो यहाँ पे इसका मैंने एक क्वेश्चन आपको समझा दिया है, तो इसको एक बार कॉपी करो। क्लियर? और एक क्वेश्चन मैं आपको लेता हूँ आपकी मोर क्लियरिटी के लिए। तो चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या है, When 32 gram of methane reacts with 32 gram of oxygen, देखो 32 ग्राम क्या दिया है, मीथेन रिएक्ट्स विद क्या बोला है, 32 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन। तो यहाँ पे ऑक्सीजन को हम क्या लेंगे, O2। ऑक्सीजन को हम क्या लेंगे, O2। लेकिन एम्पेरिकल फार्मूला में ऑक्सीजन बोले तो क्या लेंगे हम, O। क्लियर? इंपॉर्टेंट है, एम्पेरिकल फार्मूला में अगर ऑक्सीजन बोला है तो O लेना है, नाइट्रोजन बोला है तो N लेना है, क्लोरीन बोला है तो Cl लेना है, हाइड्रोजन बोला है तो H लेना है। किसमें, एम्पेरिकल फार्मूला में। लेकिन यहाँ पे सिर्फ आपको ऑक्सीजन लिख के दिया है तो आपको यहाँ पे मॉलिक्यूल यूज करना है। यहाँ पे नाइट्रोजन बोला होता है N2, पिछले क्वेश्चन में नाइट्रोजन बोला था तो N2 लिया था। क्लियर? ठीक है, तो ये चीज जरूरी है ध्यान में रखना। अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन में मास गिवन है तो सब में पहली स्टेप है हमारी क्या, पहले हम मोल्स कैलकुलेट करेंगे। तो मोल्स किसके, मीथेन यानी कि सी एच फोर, तो given mass divided by molar mass. तो मीथेन का यहाँ पे गिवन मास जो है 32 है और मीथेन का मोलार मास होता है 16, क्योंकि कार्बन का एटॉमिक मास 12 और हाइड्रोजन का एटॉमिक मास 1, तो 1 मल्टीप्लाइड बाय 4 करेंगे तो 4 आएगा। तो 12 प्लस 4 कितना, 16, तो ये कितना मोल आया बेटा, 2 मोल।
क्या आया? दो मोल। क्लियर? वैसे ही अगर मैं मोल्स फाइंड आउट करूं किसके, ऑक्सीजन के, तो moles of oxygen equals to given mass of oxygen divide by molar mass of oxygen. तो गिवन मास, एक जरूरी चीज, गिवन मास जो है आपको वो ग्राम में ही रखना है। अगर यहाँ पे आपको मिलीग्राम में गिवन है तो यहाँ पे आपको उसको ग्राम में कन्वर्ट करके रखना है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान में रखना, यहाँ पे मास आपको ऑलवेज किस में रखना है, ग्राम में, इस फॉर्मूले में। क्लियर? ठीक है। तो गिवन मास कितना है, 32, और ऑक्सीजन का मोलार मास, ऑक्सीजन यानी कि कौन, O2, तो 16 मल्टीप्लाइड बाय 2 करूंगा तो ये भी 32 आएगा, तो ये कितना आया, 1 मोल। क्लियर? तो ये हुई फर्स्ट स्टेप। तो सेकंड स्टेप हम क्या करेंगे, दैट इज द रिएक्शन लिखेंगे। रिएक्शन कैसे लिखेंगे, दैट इज द सी एच फोर की रिएक्शन किसके साथ है, ऑक्सीजन के साथ। तो क्या बनेगा, हाइड्रोकार्बन का कंबशन है तो ऑलवेज आपका C O two and water form होगा। हाइड्रोकार्बन, इसको हाइड्रोकार्बन बोला जाता है। अब रिएक्शन को अगर बैलेंस करूं, एक कार्बन एक कार्बन, हाइड्रोजन चार, तो यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई, हाइड्रोजन चार हो गए। यहाँ पे ऑक्सीजन कितने हैं, दो, ये दो ऑक्सीजन, ये दो ऑक्सीजन, टोटल चार ऑक्सीजन हो गए, तो यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई। क्लियर? ठीक है। तो देखो रिएक्शन को अगर मैं देखूं तो इस रिएक्शन में वन मोल कौन है, सी एच फोर, दो मोल कौन है, ऑक्सीजन, और यहाँ पे एक मोल कौन है, सी ओ टू, और यहाँ पे दो मोल कौन है, वाटर। क्लियर? ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप, जैसे कि ये क्लियर, ये एक बैलेंस केमिकल रिएक्शन हो गई हमारे लिए। अब क्वेश्चन में जो गिवन है, सी एच फोर के कितने मोल गिवन है, दो मोल, तो यहाँ पे लिख दिया दो मोल। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ ऑक्सीजन का कितना मोल गिवन है, वन मोल। तो अब लिमिटिंग रिएजेंट कैसे फाइंड आउट करेंगे, हाँ मैंने बोले थे दो तरीके, लेकिन बताया एक ही तरीका, दूसरा तरीका इस क्वेश्चन में मैं आपको बता देता हूँ। क्लियर? ठीक है। तो चलो पहले दूसरे तरीके की बात करता हूँ। जो कुछ दूसरा तरीका आपको यूज करना है उसको रफ में ही करो और उधर ही छोड़ दो। तो यहाँ पे मैं रफ, चलो डिफरेंट कलर से कर देता हूँ, रफ वर्क, सॉरी, इसको आपको कैलकुलेशन में यूज नहीं करना है, ये सिर्फ किसके लिए है, लिमिटिंग रिएजेंट को फाइंड आउट करने के लिए। To find out limiting reagent आपको क्या करना है, रफ वर्क। ये और एक तरीका है जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, दूसरा तरीका भी इसके पहले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था, चाहे तो इस क्वेश्चन में भी उसी तरीके से मैं बताऊंगा आपको। क्लियर? दोनों तरीके से यहाँ पे बता रहा हूँ। तो देखो हमारा रिएक्टेंट कौन कौन है, सी एच फोर और ऑक्सीजन। तो इस तरीके में कैसे लिमिटिंग रिएजेंट को हम फाइंड आउट करेंगे, आपकी जो मोल्स हैं, ये जो मोल्स हैं जो कि क्वेश्चन में गिवन है, क्वेश्चन में तो वैसे तो मास गिवन था, हमने मोल्स फाइंड आउट कर लिए, तो ये क्वेश्चन में दिए हुए मोल्स को उनके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करना है। तो इस मोल को इसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट यानी कि कितना वन है, यहाँ पे कुछ भी नहीं लिखा है यानी कि वन, तो ये आ रहा वन मोल। इसका ऑक्सीजन का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट यानी कि ये दो, तो ये दो मोल। क्लियर? ठीक है। तो इन मोल्स को इनके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करना है। तो सी एच फोर के मोल कितने हैं, दो, और उसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है, सी एच फोर का वन, तो ये आएगा टू। और ऑक्सीजन के मोल कितने हैं, वन, ये नहीं लिखना है आपको, क्वेश्चन में जो गिवन है वो, और इसको उसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट से डिवाइड करना है। तो इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट कितना है ऑक्सीजन का, दो, तो ऑक्सीजन का स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट है दो, तो दो से डिवाइड कर लेंगे तो ये आएगा कितना, दैट इज द 0.5।
अब यहाँ पे लिमिटिंग रिएजेंट कैसे फाइंड आउट करेंगे? जो छोटा नंबर रहेगा, जिसके लिए नंबर छोटा रहेगा, ऑक्सीजन के लिए नंबर क्या आया छोटा, तो ये रहा बेटा लिमिटिंग रिएजेंट। ये क्या रहा? लिमिटिंग रिएजेंट। क्यों? क्योंकि ये नंबर जिसके लिए छोटा आएगा डिवाइड करने के बाद, तो वो चीज क्या होगी? लिमिटिंग रिएजेंट, यानी कि ऑक्सीजन क्या है? लिमिटिंग रिएजेंट है। तो ये भी तरीका है। क्लियर? ये तरीका कब यूज करना है आपको? अगर रिएक्टेंट दो से ज्यादा हो, दो से ज्यादा अगर रिएक्टेंट है, एक जनरल रिएक्शन दे दिया आपको A plus two B plus three C, ऐसे दैट गिव्स फाइव डी, ऐसे कुछ। क्लियर? तो उस समय आपको इसी तरीके से आपको लिमिटिंग रिएजेंट को फाइंड आउट करना है। क्लियर है? ठीक है, तो यहाँ पे क्लियर। अब देखो यहाँ पे ये एक तो तरीका मैंने ये बता दिया आपको लिमिटिंग रिएजेंट का। अब दूसरा तरीका जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था वो क्या था, दैट इज यहाँ पे और फिर से मैं आपको बता दूं। क्लियर? आप उस तरीके से भी कर सकते हो और इस तरीके से भी कर सकते हो। एक मोल के लिए कितना है? दो मोल, तो इसके दो मोल के लिए कितना चाहिए? देखो एक के लिए कितना है? दो, तो दो के लिए कितना? चार चाहिए, लेकिन ये वैल्यू चार से क्या है? कम है। ये वैल्यू अगर चार से कम है तो ये लिमिटिंग रिएजेंट है। तो देखो ऐसे भी ऑक्सीजन ही लिमिटिंग रिएजेंट आया और ऐसे भी ऑक्सीजन ही लिमिटिंग रिएजेंट आया। अगर ये लिमिटिंग रिएजेंट है तो ये कौन सा रिएजेंट है? एक्सेस रिएजेंट है। तो ये पूरा का पूरा खत्म होगा क्या? नहीं। क्लियर? ठीक है, तो ये टोटल मोल्स हैं, ये कितने खत्म हुए कितने बचे कुछ पता नहीं है, लेकिन ये पूरा का पूरा क्या हुआ? खत्म। एक मोल पूरा का पूरा क्या हुआ? खत्म। तो आपको फाइंड द मोल्स ऑफ क्या बोला है? प्रोडक्ट। तो आपको प्रोडक्ट के मोल्स फाइंड आउट करने हैं। तो प्रोडक्ट के मोल्स कैसे फाइंड आउट करोगे? दो मोल से कितना है? एक मोल, तो इसके एक मोल से ये कितना बनेगा? क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, वन मल्टीप्लाइड बाय वन और इसको डिवाइड में ले जाओ तो ये बनेगा हाफ मोल। ये कितना आया? हाफ मोल। तो हाफ मोल क्या बना? CO2। और यहाँ पे दो मोल से ये कितना मोल है? दो मोल है, तो इसके एक मोल से ये कितना मोल होगा? क्लियर? क्रॉस मल्टीप्लाई करके देख लो यहाँ पे भी, वैसे तो ratio two is to two है तो यहाँ पे वन इज टू वन का होगा, तो ये बनेगा आपका वन मोल, या फिर आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हो। क्लियर? ठीक है, तो ये रहा आपका क्वेश्चन कि किस तरीके से। अब ये कितने बचे कैसे फाइंड आउट करना है? दो मोल को पूरी तरीके से खत्म होने के लिए इसका एक मोल खत्म होना जरूरी है, तो इसके एक मोल को पूरी तरीके से खत्म होने के लिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन मार्क लिखना है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इसको डिवाइड में डाल दो तो आपके 0.5 मोल खत्म हो जाएंगे, तो बचेगा 1.5 मोल। क्लियर? ठीक है, तो ये रहा लिमिटिंग रिएजेंट का नेक्स्ट क्वेश्चन। इसके बाद हम लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं लिमिटिंग रिएजेंट के। क्लियर? और यहाँ पे हमारा ये टॉपिक पूरी तरीके से हो जाता है खत्म। क्लियर? ठीक है, तो यहाँ पे देखो 1 liter of hydrogen and 1 liter of chlorine are mixed. How will the volume of the mixture changes after the reaction at same temperature and pressure? At same temperature and क्या? प्रेशर। तो इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है? 1 लीटर वॉल्यूम, और यहाँ पे भी 1 लीटर वॉल्यूम। तो यहाँ पे और एक चीज आपको यूज करना है जो कि बोलते हैं जिसको हम अवोगाड्रोज लॉ। अवोगाड्रोज लॉ क्या बोलता है? Volume directly proportional to moles. कौन? अवोगाड्रोज लॉ। अवोगाड्रोज लॉ Volume directly proportional to क्या है, moles, at constant temperature and pressure, at constant temperature and pressure. अगर टेम्परेचर एंड प्रेशर कांस्टेंट है तो वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है, मोल्स। तो यहाँ पे इस वॉल्यूम को हम मोल्स में कन्वर्ट नहीं करेंगे क्योंकि वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू क्या है, मोल्स। तो देखो अब रिएक्शन किसकी किसकी है बेटा, H2 and Cl2 की, इन दोनों का अमाउंट आपको गिवन है, वॉल्यूम दोनों का गिवन है, तो लिमिटिंग रिएजेंट ही आपको यूज करना है। तो पहले रिएक्शन लिखेंगे, मोल्स क्यों नहीं कैलकुलेट कर रहे, क्योंकि हम यहाँ पे एवोगैड्रोज लॉ के अकॉर्डिंग इसको सॉल्व करेंगे, इंपॉर्टेंट है, क्लियर, पढ़ाया जाता है एवोगैड्रोज लॉ को। तो H2 plus Cl2 that gives क्या, 2HCl, तो ये हो गई रिएक्शन, और ये सारे के सारे गैस हैं, और Avogadro's law is only applicable for gases. Avogadro's law किसके लिए एप्लीकेबल है, सिर्फ और सिर्फ गैसेस के लिए। अब ये कितना मोल है, 1 मोल, रिएक्शन को देख के बोल रहा हूँ, ये कितना मोल है, 1 मोल, तो इसको मैं लिख सकता हूँ 1 लीटर, क्योंकि according to Avogadro's law volume directly proportional to क्या, मोल्स, यानी कि मोल्स को ही हम वॉल्यूम लिख सकते हैं। 1 मोल को यहाँ पे 1 लीटर लिखूंगा, यहाँ पे 1 मोल है तो इसको भी 1 लीटर लिखूंगा, ये 2 मोल है तो इसको 2 लीटर लिखूंगा। ये सारे के सारे गैस हैं इसलिए हम ये लिख पा रहे हैं। अगर यहाँ पे कोई लिक्विड या फिर सॉलिड होता तो यहाँ पे हम एवोगैड्रोज लॉ अप्लाई नहीं कर पाते। हमने यहाँ पे क्या अप्लाई किया, Avogadro's law, volume directly proportional to moles. अब क्वेश्चन में आपको ये भी 1 लीटर गिवन है, ये भी 1 लीटर गिवन है, 1 लीटर के लिए 1 लीटर, तो इसके 1 लीटर के लिए ये भी 1 लीटर, तो ये दोनों के दोनों खत्म हो गए, यानी कि ये दोनों के दोनों क्या हैं, लिमिटिंग रिएजेंट। आप किसी भी एक लिमिटिंग रिएजेंट के बेसिस पे आप कैलकुलेशन करो, एक तो इसको कंसिडर करो या फिर इसको कंसिडर करो, 1 लीटर से 2 लीटर तो इसके 1 लीटर से कितना, किसी को भी कंसिडर करके, किसी भी एक वैल्यू को कंसिडर करके, अगर दोनों लिमिटिंग रिएजेंट है तो किसी भी एक वैल्यू को कंसिडर करके हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो ये कितना आया, 2 लीटर। तो हमें इसका वॉल्यूम तो पूछा नहीं है, हमें क्या पूछा है, आपको वॉल्यूम में क्या चेंज है ये पूछा है, वॉल्यूम चेंज हुआ नहीं हुआ, क्लियर, ठीक है। तो initial volume V initial equals to क्या, V final, V initial equal to क्या, V final. तो V इनिशियल कितना है बेटा, 1 लीटर हाइड्रोजन है और 1 लीटर क्लोरीन है, तो ये 1 प्लस 1, और फाइनली यानी कि क्या, फाइनली आपका बना HCl, क्योंकि ये दोनों खत्म हो गए तो HCl कितना बना, 2 लीटर। तो ये आया 2 इक्वल्स टू 2, तो आपका यहाँ पे वॉल्यूम चेंज नहीं हुआ, तो ये रहा आपका answer, that is the unchanged. Clear. तो यहाँ पे खत्म होते हैं हमारे सारे टॉपिक। तो चलो आप, आपने आज क्या देखा, that is empirical formula and limiting reagent. आज जो आपने सीखा है उसको आज ही टेस्ट किया जाए in IIB PCB app. Register for IIB PCB Aadhaar.